दोस्तों स्वस्त रहने के लिए जितना जरूरी अच्छा खान पान और वयायाम है उतना ही जरूरी अच्छी नींद लेना भी है क्योंकि अगर आप अच्छा खान पान और वयायाम कर रहे हैं लेकिन शरीर को जरूरत भर भी आराम नहीं दे रहे हैं तो फिर आपका अच्छ दोड़ भरी जिंदगी में, खासकर बड़े-बड़े शेहरों में रह रहे लोगों में अनिंद्रा की समस्या अधिक है। पारे में बात करेंगे। तो चलिए बिना देर किये हुए शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो किरपया इसे सब्सक्राइब करें। अनिंद्रा के साथ ठीक कर लेना ज्यादा बहतर है। नहीं तो ये समस्या आगे चलकर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रियेट करती है। निंद्रा आने की समस्या एक निंद्र का डिसॉर्डर है, जो समय के साथ साथ इंसान के उर्जा के स्तर को, हैल्थ को, काम करने की शमता को धीरे धीरे कम करने लगती है। दोस्तों निंद्रा आने की समस्या को चार भागों में बाटा गया है। चलिए पहले इसे समझ ले। पहला तीवर अनिंद्रा, दोस्तों इस तरह की अनिंद्रा एक आम अनिंद्रा है, जो कुछ दिनों से लेकर महीनों तक रहती है। इसके कारण लोग तनाव का अनुभव करते हैं। दूसरा पुरानी अनिंद्रा, ये अनिंद्रा सबताह में कम से कम तीन या कम से कम एक महीने तक रहती है। इसे क्रोनिक अनिंद्रा भी कहते हैं। आमतोर पर इस तरह की अनिंद्रा, लोगों को डाइबिटीज, हाई बलड डिप्रेशन जैसी दवाओं का सेवन करने के कारण होता है साधी अपने देने के रुटीन के साथ छिलचाड के कारण भी कुछ लोगों को इस तरह की अनिंदरा का सामना करना पड़ता है तीसरा ओंसेट अनिंदरा इस टाइब की अनिंदरा में लोगों को रात के शुरुआत में सोने में दिक्कतें आती हैं, यानि कि उन्हें बैट पर जाने के बाद काफी मशक्कत के बाद नीद आती है दोस्तों कुछ लोग रात भर सोने में असमर्थ रहते हैं, दरसल ऐसे लोग मेंटेनेंस अनिंदरा का शिकार होते हैं, ये रात भर नीद आने की वज़ा से परिशान रहते हैं, दोस्तों आम तोर पर नीद आने की समस्या हमारे डेली लाइफ की घटनाओ तनाओ एवं आदत पर depend करता है। इसके अलावा इस समस्या के कुछ medical कारण भी होते हैं, जिस वज़ा से लोगों में नींदरा आने की समस्या होती है। तो चलिए अब ये जानते हैं कि नींदरा आने के क्या कारण हो सकते हैं। पहला तनाव, नींद नाने की समस्या में तनाव एक प्रमप कारण है, तनाव भी लोगों में कई वजाहों से होता है, जैसे की आर्थिक तंगी, घर की परेशानिया, काम का प्रेशर, तथा भावनातमक कारण, इन सब वजाहों से लोग तनाव ग्रस्त हो जाते हैं, और फिर इसी तनाव की वजा से, उनकी नींद प्रभावित होती है, तनाव के कारण रात भर लोग अपनी समस्याओं के बारे में सोचते रहते हैं, और नींद के लिए समय ही नहीं निकाल पाते हैं, दूसरा मानसिक विकार, दोस्तों नींद नाने की समस्या में मानसिक विकार भी कारण है, हलाकि ये बहुत कम लोगों में पाया जाता है, लेगिन जो भी मानसिक विकार से पिड़ित होते हैं, वो नीन से बहुत जल्दी जाग जाते हैं, जोगी अनिंद्रा का ही एक लक्षण है, तीसरा शाम को अधिक मातरा में भोजन, दोस्तों अनिंद्रा के कारणों मे शाम को अधिक मातरा में भोजन करना भी शामिल है, हलाकि ये बात भी अलग है कि लोग अधिक मातरा में भोजन करने को इस समस्या का कारण नहीं समझते हैं, लेगिन ये सच है कि शाम के वक्त अधिक मातरा में भोजन करने से हमारी नीन्द प्रभावित होती है, चौथा ज नींद्रा आने की समस्या उत्पन हो जाती है। नींद्रा आने की समस्या शुरू हो जाती है। अगर बच्चों में ये समस्या शुरू हो जाती है तो वो पढ़ाई में अपना मन नहीं लगा पाते हैं। जी हाँ दोस्तों दूद्रा असानी से उपलब्द होने वाला उत्पाद है। बस आपको करना ये है कि सोने से पहले एक गिलास दूद्र गर्म कर लें। फिर धीरे धीरे इस दूद्र को पीएं। ऐसा माना जाता है कि गर्म दूद्र अच्छी नींद्र लेने में सहायक साबित होता है। नमबर दो, दोस्तों कैमोमाईल चाय का इस्तमाल अनिंद्रा से राहत पाने के लिए एक बहतर उपाई साबित हो सकता है। जी हाँ, कैमोमाईल चाय में फिलेवोनॉइट्स पाया जाता है, जो नींद लाने में काफी हद तक सहायक है। इसे गहरी नींद के लिए प्राकरतिक उपचारों में से एक माना जाता है। नमबर तीन, नींद की समस्या से जूज रहे लोगों के लिए मुलैठी काफी असरदार साबित होती है। दोस्तों मुलैठी में कई ऐसे तत्व पाय जाते हैं, जो हमारे शरीर को कई तरह के स्वास्त लाप प्रदान करते हैं। मुलैठी की जड़ का पाउडर गर्म दूद के साथ लेने से नींद ना आने की समस्या ठीक हो जाती है। नमबर चार अश्वगंदा स्वास्त के लिहाद से कई मुलेवान गुडों से भरपूर एक शक्ती शाली औशदिये जड़ी बूटी है। सोने से पहले एक कब दूद के साथ कुछ अश्वगंदा जड़ का पाउडर मिला कर पीने से आपको अच्छी नींद आ सकती है। दोस्तों इसे अनिंदरा से चुटकारा पाने के लिए घरेलू उपचारों में से एक माना जाता है। दोस्तों बादाम के बादाम के बारे में जङधातर लोग बस यही जानते है कि इससे हमारी बुद्धी का विकास होता है। लेकिन वास्तव में इसके सेवन से नींद ना आने की समस्या को भी दूर किया जा सकता है। बादाम को पीस कर इसके पाउडर को एक गिलास गर्म दूद में मिला कर पीने से नींद की समस्या से नेजात मिलती है। तो दोस्तों ये थे कुछ घरेलू उपाए जिससे आप नींद की समस्या को दूर करने में काफी हद तक सफल हो जाएंगे। इन सब के अलावा आपको ध्यान रखना है कि आप जितनी जल्दी हो सकें अपनी नींद के पैटर्न को विक्सित कर लें। देर रात तक मुबाइल या टीवी देखने से बचें और यदि आप गंभीर रूप से अनिंद्रा की समस्या से जूज रहे हैं तो हमारा सुझाओ है कि आप किसी डॉक्टर या विश्यशग्य से संपर्क करें। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक तथा ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।